प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को दिली में नोबे जी ट्वन्टी संसदी अध्यक्षव शिकर सम्मिल अनियान की P20 का उध्गाटन किया इसकी थीम एक प्रतिवी एक परिबार एक भविश्य के लिए संसद रखी गई है कारिकरम को संबोधित करती हुए प्रधान मंत्री मोदी ने कहा कि P20 समिट उस भारत भूमी पर हो रही है जो मदर ओफ डेमोक्रेसी है यह समिट एक प्रकार से दुनिया भर की संसदी प्रताओं का महाकुम्भ है कारिकरम में 25 देसों के प्रजाइंडिंग ऑफिसर और G20 सदसे देसों के 10 से डेप्योटी स्पीकर शामिल हुए हलाकि खलिस्तान विबात की चलते करनाड़ा की स्पीकर रेमेंजे गेगने कारिकरम में शामिल नहीं हो शकी है प्रदान मंतरी ने कहा कि आतंकबाद को लेकर हम सभी को सखती बरतनी होगी आतंकबाद की परिभाशा को लेकर आम सहमती नाबर पाना दुख़द है 21 सदी की इस दुनिया में भारत की ये वाइबरंसी विबीदता में एकता हमारी बहुत बड़ी शक्ती है ये वाइबरंसी हमें हर चुनोती से लड़ने की हर मुष्टिल काम मिलकर समाधान करने की प्रेड़ा देती है दुनिया के अलग कौनों में जो कुछ भी गट रहा है उचसे आज कोई भी अच्छूता नहीं है कौन्फलिक्स और कन्फन्ट्रेशन से आज दुनिया संकतों से जूज रही है इन संकतों से भरी दुनिया किसी के भी हीत में नहीं है मानवता के सामने जो बड़ी चुनोतियां है उनका समाधान एक बटी हुई दुनिया नहीं दे सकती यह शांती और भाईचारे का समय है साथ मिलकर चलने का समय है साथ आगे बढ़ने का समय है यह सबके विकास और कल्यान का समय है हमें वैश्विक विश्वास के संकट को दूर करना होगा और मानव केंदरीत सोच पर आगे बढ़ना होगा हमें विश्वकों वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर की भावना से देखना होगा दुनिया से जुड़े फैसले लेने में भागीदारी जितनी अधीख होगी उतना ही बड़ा इंपेक्ट होगा कि भारत की अध्यक्ष्टा में हाल में हुए G20 लीडर समिट में नई दिल्ली लीडर डेकलेशन को सरसम्मती से स्विकार किया गया यह भारत के माननिय प्रधानमंती नई नमोदी जी के प्रभावशाली नेतत आयों वेश्चिक डस्ति कौन को दर्शाता है यह वेश्चिक चुनोतियों पर G20 देशों की एक जूटता और प्रतिपरता का भी प्रमान है एक्सेलेंसी नववापी टन्टी संवेलन लोगतांती मुल्यों अंतराश्टी सयोग तता वेश्चिक महत के विश्चों आउं समकालिन चुनोतियों के समाधान के साजा संसिदिय प्रयासों के लिए हमारी प्रतिपरता को दर्शाता है लोगतंत हमारी सबसे अमुल्य विरासत है लोगतंत हमारी जीवन शेली में, हमारे आचार में, हमारे विचार में, विहार में है एक तरह से यह हमारी संस्कती और संसकार में आत्म साथ है इसलिए जब हमारा देश आजाद हुआ था तब सभाई कूप से हमने संस्दिये लोकतंत को अपनाया वस्तुत लोकतंत हमारे शाशनतंत की पारदर्शिता और जवाब देई का मूल आधार है एक्सलेंसी विशालता विविता और बहुलता भारत के लोकतंत की पैचान है हमने पिचतवश के लोकतंत की गोरोशाली